Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो अभी आपका दिल्ली पुलिस का सेकंड दिसंबर का शिफ्ट वन का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आपके जीके के कैसे क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। कुछ क्वेश्चंस मेरे पास अभी आए हैं स्टूडेंट से, तो वो मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करा दूंगा उनके आंसर्स वगैरह के साथ में। इसके अलावा अगर आपका भी एग्जामिनेशन हुआ है तो आप अपने क्वेश्चंस भी नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। ऑलराइट, और ये जो क्वेश्चन है ऑफकोर्स परफेक्टली जेन्युइन है, don't worry about it कि Uh, मैंने देखा है कई सारी जगह आपके गलत एनालिसिस करा दिए जा रहे हैं। सो एक बार हम फटाफट से यहाँ पर चीज़ों को देखते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था जो आपका काकोरी कांड हुआ था, है ना। ये काकोरी कांड हुआ था तो उसमें आपसे क्वेश्चन था, आ, कुछ आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें से पूछा था इनमें से फॉलोइंग में से कौन सा नहीं था काकोरी कांड से एसोसिएटेड, है ना। चार लोगों के नाम दिए थे, तीन लोग एसोसिएटेड होंगे, बाकी चौथे नहीं थे। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ काकोरी कांड में कौन कौन से लोग इंक्लूडेड थे, यानी कि कौन कौन से लोग इससे एसोसिएटेड थे। तो सबसे पहले तो ये काकोरी कांड किया, मतलब जो अंजाम दिया था इसे किसने दिया था, तो यहाँ पर राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल, ठीक है, और अशफाक उल्ला खां, ठीक है, अशफाक उल्ला खां, अशफाक उल्ला खां, ठीक है, इन दोनों का नाम यहाँ पर इन्होंने जो है इस कांड को यहाँ पर इन्होंने अंजाम दिया। और लेकिन अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूँ कौन कौन इसमें जो है इस पूरे प्लान में यहाँ पर पूरे शामिल थे, तो उनके नाम हो जाते हैं यहाँ पर, जैसे कि राजेंद्र लाहिरी हो गए, ठीक है, राजेंद्र लाहिरी भी इससे एसोसिएटेड थे, चंद्रशेखर आज़ाद भी थे। तो जो भी बेसिकली उस टाइम के गरम दल के गरम दल को जो मानते थे, गरम यानी कि लड़ने पे जो लोग बिलीव करते थे, उन उसमें मोस्टली लोगों ने इसको जो है यहाँ पर प्लान किया हुआ था। चंद्रशेखर आज़ाद और फिर यहाँ पर आपके सचेंद्र बख्शी हो जाते हैं, ठीक है, सचेंद्र बख्शी, इन्होंने भी इसमें जो है पार्टिसिपेट किया था। और यहाँ पर आपके मम, आ, मन माथनाथ हो जाते हैं, मन मथनाथ गुप्ता, ठीक है, इन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। और यहाँ पर केशव चक्रवर्ती, केशव चक्रवर्ती चक्रवर्ती, ठीक है, और फिर बनवारी लाल, बनवारी लाल, और इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं तो मुकुंदी लाल, ठीक है। ये सब लोग थे जो काकोरी कांड से यहाँ पर एसोसिएटेड थे, इनके नाम पूरे निकल के आए थे। तो यहाँ पर आपको ये सारे नाम यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। इसके अलावा जो भी चौथा ऑप्शन आपके सामने रहा होगा वो इससे काकोरी कांड से एसोसिएटेड नहीं थे। अच्छा, यहाँ पर आपसे अब बात आती है काकोरी कांड आपका कहाँ पर हुआ था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि ये जो आपका काकोरी कांड हुआ है, अगर मैं आपसे बात करूँ कौन से ईयर में हुआ था, है ना, तो ये हुआ था आपका nineteen twenty five nine August, nine August ninety five को काकोरी कांड यहाँ पे हुआ था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं फिर फटाफट से। देखो एक क्वेश्चन आपका आया था जो घाघरा नदी है, घाघरा नदी घाघरा नदी ये कहाँ से होकर निकलती है? तो घाघरा नदी देखो आपकी यूपी से होकर निकलती है और आपकी बिहार से होकर निकलती है। तो यूपी एंड बिहार से घाघरा नदी होकर निकलती है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए क्वेश्चन घाघरा नदी का ओरिजिनेट कहाँ से होती है, मतलब है ना, कहाँ से निकलती है आपकी, तो ये हो जाएगा आपका मानसरोवर, ठीक है, मानसरोवर जो कि आपका हिमालयाज में है। तो Mansarovar Himalaya will be your answer. Ghaghara नदी कहाँ से निकलती है? मानसरोवर हिमालय से निकलती है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि जो आप, अब देखो अगर मैं मैथ की बात करूँ तो एक क्वेश्चन आपका एस आई सी आई में हाफ ईयरली से आया था, ठीक है, हाफ ईयरली से आपका एस आई सी आई में एक क्वेश्चन आया था और मैथ में ही आपका सक्सेसिव डिस्काउंट से भी एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो ये अच्छे से देख करके जाना। मैथ में वैसे ज़्यादा कुछ खास कॉन्सेप्ट नहीं आ रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल बेसिस पे देखें तो बहुत ईजी ही पेपर है, बट कुछ कैलकुलेशन का पार्ट है जो कि आपको दिक्कत दे सकता है, ठीक है। अब कैलकुलेशन का पार्ट तो ऐसी बात है कि कोई वैसा पेपर अछूता नहीं है जिसमें कि कैलकुलेशन पार्ट आपका ना बढ़ रहा हो। इवन जो एयरफोर्स का ग्रुप एक्स वाई का पेपर जो ट्वेल्थ वाले बच्चे देते हैं एटीन ईयर्स तक के, वो ये इस एग्जामिनेशन में भी कैलकुलेशन का लेवल बढ़ रहा है। तो कैलकुलेशन का लेवल तो हर जगह बढ़ रहा है। आप एस एस सी से लेकर के एयरफोर्स उठा लो, चाहे आप डी डी ए जो होता है D D A Delhi development authority का एग्जामिनेशन अभी हुआ था, तो सारे के सारे एग्जामिनेशन में कैलकुलेशन का लेवल बढ़ रहा है। आप इसे लेकर के रोते रहोगे तो कुछ नहीं होना करना, उसे आपको मैनेज करना पड़ेगा, है ना। चलिए खैर, और एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि जो मेघालय मेघालय में कौन सा हार्वेस्ट फेस्टिवल आपका मनाया जाता है, ठीक है। मेघालय के हार्वेस्ट फेस्टिवल का आपसे नाम पूछा गया था। क्या पूछा गया था? मेघालय के हार्वेस्ट फेस्टिवल का यहाँ पर नाम पूछा गया था। तो ये होता है आपका का पोमलैंग, का पोमलैंग नोंग क्रेम, ठीक है। ये पूरा नाम होता है मेघालय के हार्वेस्ट फेस्टिवल का। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। वैसे क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, बट आजकल जो स्टैटिक जीके है वो आपकी अब वो नॉर्मल जो पहले पूछी जाया करती थी वो अब फॉर्मेट नहीं रहा है, कहीं से भी उठा के आपकी जीके पूछी जा रही है। तो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं एक्सपेंड करके ही पढ़नी पड़ेंगी, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है वैसे भी, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका देखो यहाँ पर पूछा गया था कि जो आपका बेकिंग सोडा होता है इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। खाने वाला सोडा भी इसको बोला जाता है, किचन सोडा भी बोला जाता है। बेकिंग सोडा का आपसे केमिकल फॉर्मूला यहाँ पर पूछ लिया गया था। क्या पूछा गया था? Chemical formula. तो केमिकल फॉर्मूला होता है बेकिंग सोडा का N A H C O three, ठीक है। क्या होता है? Sodium hydrocarbonate. अच्छा, यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ एन ए क्या होता है, एन ए का मतलब होता है सोडियम, एच से आपका होता है हाइड्रोजन, सी से होता है कार्बन, ओ से होता है आपका ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये बात भी आपको यहाँ पर देखनी है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स्थ नंबर के क्वेश्चन की अगर मैं आपसे बात करूँ तो एक क्वेश्चन आया था आपका आर्टिकल नंबर फोर्टी फोर में क्या है। आर्टिकल से वैसे आपके चार क्वेश्चन बने थे, तीन से चार क्वेश्चन आर्टिकल के आए थे, लेकिन जो स्टूडेंट को यहाँ पे याद था वो था आर्टिकल नंबर फोर्टी फोर, ठीक है।
तो आर्टिकल नंबर फोर्टी फोर में था आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड। क्या था? यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है भाई, तो ये आपका आर्टिकल फोर्टी फोर में बताया गया। ऑलराइट। अच्छा, इसमें क्या होता है ना, जैसे कि अपने इंडिया में आपको पता है कई सारे रिलीजन है यहाँ पे, तो यहाँ पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बोला गया है कि आप अपने रिलीजन के अकॉर्डिंगली काम नहीं कर सकते हो। ये नहीं कि आप अकॉर्डिंगली अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग कुछ भी आपने अपने आप कुछ कर रहे हो, दूसरे रिलीजन के लोग कुछ अलग कर रहे हैं। तो एक आपका सिविल कोड है जिसमें सभी को रहना पड़ेगा, सारे रिलीजन्स को उसे फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। ट्रिपल तलाक को इसी बेसिस पर क्या किया गया है आपका लीगल, लीगल नहीं है, ठीक है, आपका ट्रिपल तलाक। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन आपका देखो, अब जो मुझे क्वेश्चन बताया है स्टूडेंट ने वो बताया था ट्वेंटी नाइनटीन ग्रैंड स्लैम के ऊपर, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था twenty nineteen grand slam male का। अब उसे ये याद नहीं है कि ग्रैंड स्लैम आपका कौन सा वाला था, क्योंकि ग्रैंड स्लैम ना आपके बेसिकली ट्वेंटी नाइनटीन के तीन हैं। एक है आपका विम्बलडन ग्रैंड स्लैम, विम्बलडन, ठीक है, एक है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन वाला आपका जो ग्रैंड स्लैम होता है, तीसरा है आपका फ्रेंच ओपन, ठीक है, फ्रेंच ओपन वाला। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ कौन सा क्वेश्चन आया था, अगर आपने अभी एग्जामिनेशन दिया है तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि एग्जामिनेशन में आपका कौन सा वाला ग्रैंड स्लैम पूछा हुआ था। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर सारे के जो तीनों के तीनों हैं इनके मैं आपको आंसर बता देता हूँ, तीनों ही किस किस ने जीते हैं मेल की कैटेगरी में। तो देखते हैं इसको। विम्बलडन और अगर मैं ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करूं, दोनों एक नहीं जीते हैं, एक ही पर्सन ने जीते हैं, जिनका नाम क्या है भाई, नोवाक जोकोविच, ठीक है, नोवाक जोकोविच। और अगर मैं आपसे फ्रेंच ओपन की बात करूं तो फ्रेंच ओपन जीता है राफेल नडाल ने, ठीक है, किसने जीता है? राफेल नडाल ने ट्वेंटी नाइनटीन का। तो यहाँ पर अब ये चीज़ क्लैरिफाइड नहीं थी तो मैंने तीनों के बता दिया आपको। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन आपका कंप्यूटर से आया था। देखो क्या है ये आपका, अच्छा ये देखो क्या लिखा है कि जो वर्ड होता है, वर्ड की लाइन में, देखो वर्ड की लाइन में जो ऊपर सिंबल लगाते हैं, वर्ड की लाइन में जो आप उसके अपर सिंबल लगाते हैं, अपर सिंबल लगाते हैं तो उसको क्या बोला जाता है। अच्छा ये क्वेश्चन है कि उसको हम बोलते क्या हैं जो आप अपर सिंबल लगाते हो, तो उसको बोला जाता है सुपरस्क्रिप्ट, ठीक है, क्या बोला जाता है? सुपरस्क्रिप्ट बोला जाता है। तो इस बात को भी ध्यान में रख लेना, ये क्वेश्चन आया था। और स्टैटिक जी के से काफी क्वेश्चन आए थे, ज्यादा क्वेश्चंस तो अब याद नहीं रहते हैं बच्चों को, ये भी बात ठीक है, बट स्टिल अगर आप लोगों को और भी क्वेश्चन याद हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। फिलहाल मेरे पास में इतने ही क्वेश्चन है, बाकी उल्टे सीधे दुनिया जान के क्वेश्चन आते रहते हैं, बट ये जो क्वेश्चन मैं आपके सामने लाता हूँ दो तीन बच्चों से वेरीफाई करके ही लाता हूँ। सो ये आपके क्वेश्चंस हैं जो जेन्यून हैं। सो अभी सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.